आप देख रहे हैं अपना समाचार नन्यवाद मैं अभिनेता श्कूँ डॉक्टर शेलेंद्र श्रीवास्तों आप सभी दर्शकों का आभारी हूं कि आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं और अभिनेंदन हैं जी भोजपुरी सिनेमा की शुरुवात ऐसे हुई कि सुरेंद्र पाल सिंग जिनने आप सभी गुरु दुरोनाचारी के नाम से जानते हैं वो एक फिल्म बना रहे थे ए भोजी के सिस्टर जिसमें मनोज तिवारी साफ हीरो थे तो सुरेंद्र जी का आदेश हुआ मुझे कि मैं उस फिल्म में खलनायक की भूमिका निभाओं मैं आउर वा काम किया और मुझे विल्न का आवार्ड मिला उस आवार्ड के जो संजूजक थे जो करता-धरता थे विनोगुपता जी उनसे वह परिशे हुआ जब उन्होंने मुझे संभानित किया तब से समझे विनोद गुपता जी एकदम फैमिली जैसे हो गया और मुझे लगा जैसे मेरा छोटा भाई मिल गया हूँ और अभी पिछली दो फिल्में बनाई हैं इन्होंने एक आनबान शान हैं दब्तक पुत्र और उनका आदेश था कि भई भया आप मेरी दोनों फिल्मों में काम कीजिए मैंने का विर्गुल में करूंगा विनोद जी से इस तरह का सब्बंद है कि मैं उन्हें ना नहीं कह पा तो आनबान शान को भी आपने पसंद किया और मेरा अनरोध है कि आप दग्तक पुत्र को भी उतना ही प्यार दें यश्कुमार इसके हीरो हैं और मैं इसमें एक जज की भूमिका निभा रहा हूं जो हीरोईन का पितावी है बाकी कहानी की डिटेल नहीं बताओंगा वरना आपको फिल्म देखने मानंद नहीं आएगा तो विनोध गुपता जी की बात किया है जो की बिगत 17-18 साहों से बोजपूरी सिनेमों में एक अहम योगदान देते हैं अवार्ट के माधियन से जो है भोजपूरी को जो है देश-विदेश तर पुपचाते हैं बिल्कुल सा जाए अवार्ड दिया जाए ये बहुत बड़ा काम था और अब तो उनकी देखा देखी बहुत सारे आवार्ड आजकल आ गये हैं मैं किसी का नाम नेना बेहतर नहीं समझता लेकिन ओरीजिनल जो शुरुवात की थी प्रारम में वो विनोध गुपता जी है और उनका कोई कुछ कहा जाता है तो वो उसका सम्मान करते हैं इंप्रोवाइज करने की पूरी छूट देते हैं और ब्रमोष शास्त्री जी के साथ काम की मैं उनके साथ दूसरी फिल्म कर रहा हूं आनबान शान पहली फिल्म की थी उनके साथ और ये मैं उनके साथ दूसरी कर रहा हूं और मैं इतना ही कह सकता हूँ कि आनन्दार है, उनके साथ काम करना गर्व की अन्भूती देता है, मैं उनको भी साधुवाद देता हूँ कि प्रमोष शास्त्री जी ऐसे ही प्रकति करते रहें, और मेरे लिए चुनोती पूर्ण भूमिकाएं निकालते रहें, क्योंकि मैं नामली खलनाएक की भूमिकाएं नहीं भाता हूँ, लेकिन इस बार उनों ने का कि भाईया इस बार आप पॉजिटिव रूल कीजिए, तो मैं इस फिल्म में ये चलिए देखिए, मैंने राज खोल दिया, कि मैं इस फिल्म में एक पॉजिटिव भूमिकाएं हूँ, और आप मुझे इसमें विल्लन नहीं देखेंगे, तो कैसा है वो आप प्यार देंगे तो पता चलेगा, अपने फाइस और ओडियन्स से बताना चाहेंगे सिर्की और क्या क्या प्रोजेक्ट आपके आने वाले हैं? बिल्कुल जाओ, अभी मेरा एक फिल्म है, ये है मेरा वतन हिंदी फिल्म है, उसकी शूटिंग कम्प्लीट हो गई है, अभी पीछे आने से पहले उसका पोस्टर और टी-शिर्ट वगरा लांच होई है, वो देखिए जैसे ही उसके सब एडिटिंग और कम्प्लीट हो जाएगी, तो उसके बाद रिलीज होगी, और और भी कुछ फिल्में हैं जिनका भी कुछ मैं नाम नहीं बता सकता आपको, क्योंकि नाम उसका भी ठीक से रक्काने होना है, प्रोजेक्ट से और कुछ वेब सिरीज हैं जो मैंने साइंग की हुई है, तो बंबई वापस लौट के मुझे उन सबकी शूटिंग में लगना है, तो जल्द ही आप कुछ फिल्में और वेब सिरीज देखेंगे मेरी,